हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपका अगर हाथ कांपता है लिखने में तो ऐसा कौन सा trick लगाएं जिससे आपका hath nahin कांपे। तो इसके लिए हम सिर्फ एक ही trick बताएंगे, ज़्यादा कुछ इसमें करना नहीं है। और बहुत से पेंटर तो आप लोगों को ये बताते होंगे कि आप ऐसे हाथ लगा लीजिए, ये इस तरीके से हाथ लगा के ऊपर हाथ लगा के फिर ऐसे चलाइए ब्रश। तो इस तरीके से आप लोग अगर ब्रश चलाइएगा तो बताइए कितने दिन तक चलाइएगा। तो मैं आप लोगों को यही बताना चाहता हूँ कि इस तरीके से अगर आप लोग लिखिएगा तो आप लोग कभी जीवन में पेंटर नहीं बन पाइएगा। जीवन में अगर पेंटर बनना है तो सिर्फ एक ही इसका trick है लिखने का, जिसे हमारे गुरुजी या बहुत से मतलब जो है पेंटर हैं जो लिखते हैं। तो आप लोग इस कनकी उंगली को यहाँ लगा लीजिए और इसको लगाने के बाद फिर आप लोग यहाँ से लिखना शुरू करिए। चाहे जो भी अक्षर आप लोगों को बनाना है, ज़रा सा भी आप लोगों का हाथ जो है कांपने वाला नहीं है। इस तरीके से आप लोग लिखना अपना शुरू करें। और मैं उम्मीद करता हूँ कि अगर इस तरीके से अगर आप लोग अगर लिखेंगे तो आपका हाथ बिल्कुल नहीं कांपेगा, आपका हाथ बिल्कुल नहीं कांपेगा। यही एक मात्र trick है जिस trick के ज़रिए आप लोग सुंदर राइटिंग कर सकते हैं। और बहुत से पेंटर आपको बताते होंगे। और एक तरीका बताए देखे थे हम यूट्यूब पर, एक पेंटर थे, मान के चलिए कोई लकड़ी हो गया, कैसे तो बता रहे थे ऐसे लगा करके, मतलब डंडी के सहारे ऐसे लिखिए। ये सब तरीका आप लोगों को काम नहीं आने वाला है। आप अपने हाथ से लिखिए और अपने हाथ का अनुभव बनाइए, क्योंकि हर जगह आपका अनुभव ही आपके साथ रहेगा। मान लीजिए अगर कहीं आप लिख रहे हैं और जिस तरीके से वो लोग बताते हैं, अगर आप उस तरीके से अगर लिखिएगा तो कैसा लगेगा बताइए। कोई भी अगर व्यक्ति देखेगा तो क्या कहेगा कि बताइए किस तरीके से लिख रहा है, लगता है नया है या मतलब गलत trick लगा रहा है लिखने में। बहुत से कमेंट आपके ऊपर आएंगे। तो हमारा आपसे यही रिक्वेस्ट है कि जब भी लिखिए तो कनकी उंगली का सहारा लेकर के लिखिए और हर जगह यही प्रयास कीजिए। उस तरीके से आपका हाथ जो है ना खुलेगा नहीं, आप कभी खुल के नहीं लिख पाइएगा। और हम तो ज़्यादातर बिना कनकी उंगली लगाए ही लिखते हैं। हम लोगों का इतना लिखने का प्रैक्टिस है, बहुत दिन से हम काम कर रहे हैं, इसकी वजह से हमारे हाथ में ज़रा सा भी कंपन नहीं है और ज़रा सा हाथ हमारा कांपता नहीं है। और हमारे ग्रुप में जितने भी लोग हैं सब इसी trick का प्रयोग करते हैं।
तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी अच्छी तरह से समझ गए होंगे और हमारे बताए हुए trick के सहारे अगर आप लोग लिखेंगे तो जल्द से जल्द आपके हाथ में सफाई आ जाएगी और जो आपका हाथ कांपता है वो hath kapega नहीं। और हाथ कांपने का सबसे बड़ा कारण ये भी है कि आप लोग डर के लिखते हैं। तो अगर आपका हाथ अगर कांपता है तो अपने अंदर से आपको डर निकाल लेना है। अगर डरिएगा तो नहीं लिख पाइएगा। और डरने का कारण एक ये होता है कि या तो आप नए हो या तो आपके पीछे कोई देख रहा है। हम लोगों के साथ भी ऐसा हुआ है कि कहीं कहीं जब हम लोग लिखते थे, जब पुराने मतलब नए थे, तो लिखते टाइम अगर कोई पीछे से देख रहा है या कोई आ गया अचानक से, तो हम लोगों के अंदर भी हल्का फुल्का मतलब डर हो जाता था कि अगला आदमी क्या कहेगा अगर थोड़ा सा भी गड़बड़ हो गया तो। तो हम बेकार के सब बातें सोचते थे जिसका लेना देना नहीं होता था, हमारी पेंटिंग से कोई ध्यान नहीं देता था, फिर भी हम उसके बारे में सोच के अपनी हथौटी ख़राब कर लेते थे। तो आप लोग उम्मीद करता हूँ कि समझ गए होंगे। तो अगर वीडियो हमारा अगर अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले। और एक प्यारा सा लाइक और कमेंट करके ही जाइएगा। जय हिंद।